So hello guys and welcome back to the new video of Technology Master YouTube channel. So इस वीडियो में मैं आप लोगों को BEST IOS THEME बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए कैसे डाउनलोड करना है, उसका क्या-क्या फीचर है, मैं आप लोगों को सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा बहुत ही अच्छे से। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को थीम बता देता हूँ। iOS 14.1 आप लोग यहाँ पे सर्च करिएगा iOS 14.1, तो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पे आप लोग सर्च कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारा मिलेगा, लेकिन सबसे बेस्ट जो है इसमें आप लोगों को डुअल थीम इफेक्ट मिलता है, तो इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। मेरा पहले से डाउनलोड है तो मैं अप्लाई कर देता हूँ। अप्लाई पे जैसे ही आप लोग क्लिक करिएगा, यहाँ पे एक ध्यान दीजिएगा कि ये जो अप्लाई चारों टिक है ना, ये चारों आप लोगों को होना चाहिए। और ये जो थीम वाला ऐप है ये आप लोगों का एम आई Xiaomi जो डिवाइस है उसी में वर्क करेगा, एम आई का जो डिवाइस है उसी में वर्क करेगा। तो यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगा, ये गॉट it पे जाऊँगा और ये अप्लाई हो जाएगा कुछ ही देर में। अप्लाई होने के बाद आप लोग ध्यान से देखिएगा मेरे में क्या-क्या डिफरेंस आता है। आप लोग देखिएगा तो ये देखिए, आप लोगों को देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऐसा कुछ आप लोगों को मिल जाएगा। यहाँ पे होम बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो थोड़ा सा रिफ्रेश होने में टाइम लग रहा है। जो यहाँ पे बैटरी का जो आइकन है वो भी बहुत ही मॉडिफाई हो चुका है और यहाँ पे आप लोगों को आइकन बिल्कुल ही iOS की तरह देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सारा जो आइकन है वो आप लोगों को iOS की तरह देखने को मिल जाएगा और आप लोग जो है इसका आनंद उठा सकते हैं। तो सब मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, इसका जो सेटिंग है वो भी आप लोगों को पूरा iOS की तरह दिख जाएगा। तो मान लो आप लोगों को अपने दोस्तों को बताना है तो आप लोग दूर से इसको दिखा के दिखा सकते हो कि भाई मेरे पास आईफोन है, कोई भी शक नहीं करेगा कि आपके पास आईफोन नहीं है। आप ये खोल दीजिए, यहाँ पे आप लोग देखिए बिल्कुल ही आईफोन जैसा। जबकि ये देख लीजिए, मैं आप लोगों को सेटिंग से दिखा देता हूँ। ये जो मेरा डिवाइस है ये Redmi Note 5 Pro है जिससे मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये डिवाइस Redmi Note 5 Pro है, लेकिन कोई भी इसको पहचान नहीं पाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर।